स्वस्ति प्रजाभ्यः परिपालयन्तां न्यायेन मार्गेण महीं महिषः। गौब्राह्मणेभ्यः शुभमस्तु नित्यं। लोकः समस्तः सुखिनो भवन्तु। त्वमादिदेवः पुरुषः पुराणः त्वमस्य विश्वस्य परं निधानं। वेत्तासि वेद्यं च परं च धाम त्वया ततं विश्वमनन्तरूपः। वायुर्यमोऽग्निर्वरुणः शशाङ्कः प्रजापतिस्त्वं प्रपितामहश्च। नमो नमस्तेस्तु सहस्रकृत्वा पुनश्च भूयोऽपि नमो नमस्ते। नमस्ते श्री गुरुदेवाय सर्वसिद्धिप्रदायिने सर्वमंगलरूपाय सर्वानंदविधायने। प्रपन्न पारिजाताय स्तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वंदे जगद्गुरुं। श्रीकृष्णं वंदे जगद्गुरुम्। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।
ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।
ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो
भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।
ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।
ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
हे नाथ पकड़ लो हाथ मेरा,
हे नाथ पकड़ लो हाथ मेरा,
मेरे नाथ पकड़ लो हाथ मेरा, मेरे
नाथ पकड़ लो हाथ मेरा।
छूटे न कभी फिर साथ तेरा, छूटे न
कभी फिर साथ तेरा,
छूटे न कभी फिर साथ तेरा, छूटे
न कभी फिर साथ तेरा।
सुमिरन में करूं दिन रात तेरा,
सुमिरन में करूं दिन रात तेरा।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो
भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
वासुदेवाय
वासुदेवाय।
कृष्ण देवाय
कृष्ण देवाय।
सद्गुरुदेवाय
सद्गुरुदेवाय।
ओम ओम ओम। नारायण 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 नारायण। श्रीमद् भगवद गीता एक ऐसा पावन प्रेरक शास्त्र जिसका उपदेश अर्जुन को दिया गया, लेकिन अर्जुन के लिए नहीं दिया गया। ये अपने आप में बड़ी एक रहस्य की बात है और आश्चर्य की भी। किसी किसी को ये एक पहेली भी लग सकती है कि अर्जुन को उपदेश दिया गया लेकिन अर्जुन के लिए उपदेश नहीं दिया गया। अर्जुन अपने आप में एक ऐसा पात्र है जो हर दृष्टि से संपूर्ण है, हर दृष्टि से। महाभारत ग्रंथ में यदि आप अर्जुन का चरित्र देखें तो आपको लगेगा एकाग्रता क्या होती है। वहां से लेकर के, क्योंकि बच्चों को, युवाओं को आज बहुत बड़ी आवश्यकता है कि उनके जीवन में एकाग्रता, कंसंट्रेशन उनकी सुरक्षित रहे, उनका आत्मविश्वास बना रहे, सेल्फ कॉन्फिडेंस। अर्जुन का पात्र जो है वो एकाग्रता की एक प्रेरणा तो है ही है, आत्मविश्वास का एक अनूठा अद्भुत उदाहरण है। संयम, संतोष, आवश्यकता अनुसार सहनशीलता, धैर्य, जो भी मानवीय मूल्य हैं वो सबके सब अर्जुन के जीवन में स्वाभाविक हैं।
लेकिन तो भी गीता का उपदेश अर्जुन को दिया गया। ये अपने आप में एक रहस्य है। कल संकेत किया गया था कि अर्जुन को एक ऐसी भूमिका में प्रभु ने उतारा, एक ऐसी भूमिका में प्रभु ने उतारा अर्जुन को, जहां अर्जुन के भीतर वो सब समस्याएं व्याप्त दिखने लगे जो भविष्य के लिए एक प्रेरणा भी थी, चेतावनी भी थी। और भगवान कृष्ण जानते थे कि ये सब का सब भविष्य में मानव मात्र की एक समस्या के रूप में सामने आएगा। केवल उस दृष्टि से अर्जुन को वैसी वैसी स्थितियों का एक स्वरूप दिया प्रभु ने, और इसीलिए ये संकेत किया गया कि गीता का उपदेश अर्जुन को दिया गया, लेकिन अर्जुन के लिए नहीं, हम सब के लिए, समूची मानवता के लिए। और इसीलिए भगवान कृष्ण ने इतना ध्यान रखा मानव मात्र की हर स्थिति का कि जिसके जीवन में जिस प्रकार की स्थिति समस्या है, उसके लिए गीता को वैसा ही उपदेश लगता है कि ये बात तो मेरे लिए जैसे प्रभु ने कही है। जो लोग केवल कर्म क्षेत्र में रहते हैं, कर्म करते रहना जिनको अच्छा भी लगता है, जिनकी नियति रहती है। अब देखें गीता के उपदेश को ढाला भी कैसे गया। उनके लिए गीता कर्मयोग का उपदेश। कुछ लोग आपको ऐसे दिखेंगे समाज में जो इमोशनल लेवल के होते हैं, बहुत जल्दी भावुक हो जाना, बहुत जल्दी इमोशनल हो जाना, सेंसिटिव हो जाना, नाजुक सी प्रकृति है।
बात बात में बहुत से लोग आपको समाज में ऐसे दिखेंगे, भावनात्मक धरातल पर रहने वाले, इमोशनल नेचर जिनकी बन जाती है, उसके लिए गीता के कृष्ण ने भक्ति योग का उपदेश दिया। और कुछ लोग ऐसे दिखते हैं जो बुद्धि का उपयोग बात बात में अधिक करते हैं। ये तीन तरह के लोग सामान्यतः आपको दिखेंगे। कुछ लोग उन्हें बस कर्म करना है, करते रहना है, उनसे खाली बैठा ही नहीं जाता। ये तो भगवान की लीला कि कोरोना काल में प्रभु ने बहुत कुछ दिखला भी दिया, सिखला भी दिया, घर में बंद होकर भी बैठना सिखला दिया, ये भी दिखला दिया कि तुम्हारे चलाए दुनिया नहीं चल रही, दुनिया तो किसी और के चलाए ही चल रही है। तुम ये जो ये एक भार मस्तिष्क पर रखे घूमते रहते हो कि मैं कर्म नहीं करूंगा तो देखो कैसे बात बनेगी, कैसे होगा। प्रभु ने दिखला दिया ना कि इतने समय तक कहीं सब कुछ लॉकडाउन, सब कुछ बंद, और उस स्थिति में भी दुनिया चल रही थी ना। हाँ, कहीं कहीं ये जरूर दिखा कि कुछ जरूरत से अधिक जो उछाल उबाल वो थोड़ा संयमित हुए, आवश्यकताओं के, सुविधाओं के, ये वो, ये जो जरूरत से अधिक बहिर्मुखता बन गई थी, उसमें भी कहीं ना कहीं नियंत्रण, कहीं ना कहीं लगाम लगी कोरोना के चलते। लेकिन स्वाभाविक स्थिति में यही दिखता है कि कुछ न कुछ करते रहने की प्रकृति, प्रवृत्ति इंसान की। वात्सल्य में ही मां है गीता। गीता ने कहा ठीक है, अगर तुम्हारी प्रकृति यही है कि कुछ करते रहना, करो, लेकिन कर्मों को संवार लो, अच्छे से कर लो। और उसके लिए गीता ने कर्म योग की व्यवस्था दे दी। इमोशनल लेवल पर रहने वाले लोगों के लिए गीता ने भक्ति योग की व्यवस्था दे दी कि अपनी इमोशंस को, अपनी भावनाओं को केवल संसार से नहीं जोड़े रखो। संसार से जोड़े रखोगे तो बात बात में टेंशन, बात बात में रोना। ये देखा जाता है कि जो इमोशनल लेवल के लोग होते हैं ना, जल्दी से भावुक हो जाना जरा जरा सी बात पे। उनको आप देखेंगे ना उनके हंसने का पता लगता है ना उनके रोने का पता लगता है, कब वो हंस पड़े कब वो रो पड़े। एक बिल्कुल प्रैक्टिकल सी बात आप देखेंगे, जरा सी बात कुछ अनुकूल हो गई तो एकदम उछाल आ गया, और जरा सी बात प्रतिकूल हो गई एकदम मन को गिरा दिया। ये इमोशनल लेवल पे रहने वालों का हाल होता है। और उनकी स्थिति आप देखेंगे, बिल्कुल एक प्रैक्टिकल प्लेटफॉर्म है गीता। उनकी स्थिति भी आप देखेंगे कि वो बात बात में भय, आशंका, चिंता, जरा सा, कई बार तो ये भी देखा जाता है कि किसी को भी कुछ हुआ भी नहीं है लेकिन पहले से चिंता करनी शुरू कर देंगे। कोई बात नहीं है, कोई घटना भी नहीं, अपने मन में कुछ सोचने लग जाएंगे पहले से, अगर ऐसा हो गया तो, अगर कोई ऐसी घटना घट गई तो क्या होगा, अगर ऐसी स्थिति ना बनी तो क्या हो। ये इमोशनल लेवल पे रहने वाले लोग। और स्वयं की सोच और स्वयं को उसमें उलझा लेंगे, स्वयं की सोच स्वयं के लिए टेंशन बना लेंगे। bhagavad gita ने कहा कि इमोशंस को संसार के साथ जोड़े रखोगे तो यही हाल होगा, और इमोशंस को प्रभु के साथ जोड़ लोगे तो मन स्थिर रहने लगेगा। या एक शब्द में कहें, इमोशंस, भावनाएं संसार से जुड़ेंगी तो आसक्ति बन जाएंगी, और भावनाएं प्रभु से जुड़ेंगी तो भक्ति बन जाएंगी। बस ये अंतर है इतना सा, आसक्ति और भक्ति में। अपने मन की जो फीलिंग्स हैं, जो इमोशंस हैं, वो हर समय संसार से जोड़े रखने का मतलब बस वहीं की अटैचमेंट। और अटैचमेंट संसार तक यदि सीमित रहेगी तो उसका परिणाम क्या होगा? उसका परिणाम सीधा सीधा कि जिससे अटैचमेंट होगी वो अगर मेरे अनुकूल है तो मैं खुश, वो मेरे अनुकूल नहीं तो मैं परेशान।
और संसार में ये खुशी और गमी का भी जो खेल है, वो खेल भी केवल इतने तक है। अनुकूलता मिल गई तो खुशी, नहीं अनुकूलता मिली तो मन परेशान। और अगर प्रभु से मन जुड़ गया, वो स्थिति, वो आसक्ति नहीं, वो भक्ति बन जाती है। तो तीन तरह के लोग, कुछ लोग शरीर के धरातल पर कर्म के स्थिति, हर समय कर्मों में प्रवृत्ति। गीता ने कहा कर्म योग को आगे ले लो। इमोशनल लोगों के लिए कहा भक्ति योग देख लो। बुद्धिवादी लोग जो हर बात में क्या, क्यों, कैसे, what, why, how, ये प्रश्न जिनके अंदर स्वाभाविक उठते हैं, उसके लिए गीता जी ने ज्ञान योग की बात कह दी। भगवत गीता का चिंतन विवेचन ढेरों महापुरुषों ने किया, ढेरों। वस्तुतः आज भी जितनी टीकाएं और जितनी भाषाओं में टीकाएं भगवत गीता पर हुई हैं, स्वयं की रुचि, स्वयं की इंटरेस्ट के साथ उतनी अन्यत्र कहीं नहीं हुई। लेकिन अब देखेंगे अलग अलग महापुरुषों ने भगवत गीता के भाव को, कई महापुरुषों ने भगवत गीता को केवल कर्म का ग्रंथ मान लिया। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी ने जेल में बैठे बैठे भगवत गीता की व्याख्या लिखी। स्वतंत्रता संग्राम के अद्भुत सेनानी, जब उनसे कहा गया जेल जाते हुए कोई आवश्यकता, तो उन्होंने कहा कि एक भगवत गीता लिखने के लिए कलम और कुछ पेपर, बस और कुछ नहीं। और जेल में बैठे बैठे उन्होंने भगवत गीता की एक अनूठी व्याख्या लिख डाली, उसका नाम भी रखा कर्म योग रहस्य। हाँ, बड़ी प्रचलित हुई, विचारकों ने बड़ा सराहा लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी की उस जेल में बैठकर लिखी गई गीता व्याख्या को, जो कर्म योग रहस्य के रूप में प्रचलित हुई।
महात्मा गांधी जी ने भी भगवद गीता को कर्म योग की प्रमुखता का शास्त्र बताया, लिखा उन्होंने उस गीता प्रवचन के नाम से। विनोबा भावे जी ने यद्यपि स्थित प्रज्ञ प्रकरण पर अपनी अलग लेखनी चलाई, लेकिन भगवद गीता में मुख्य भाव उन्होंने भी कर्म योग को कहीं ना कहीं प्रधानता दी। तो ऐसे कुछ विचारक जिन्होंने गीता को कर्म का शास्त्र माना। एक श्रेणी के विचारक महापुरुष ऐसे भी रहे जिन्होंने गीता को भक्ति की प्रमुखता का शास्त्र माना। रामानुजाचार्य हमारी आचार्य परंपरा में उन्होंने गीता को केवल भक्ति की प्रमुखता का शास्त्र माना। आद्य जगदगुरु शंकराचार्य जी ने गीता को ज्ञान की प्रमुखता का शास्त्र माना। और उसमें भी हमें लगता है कारण कि जैसी जैसी जिसकी अपनी भावना रही, जैसे रामचरितमानस में आता है कि जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। और यहां भी ऐसा है, जिसके अपने अंदर का भाव जैसा रहा उन्होंने भगवद गीता को भी उसी रूप में ही स्वीकार किया। लेकिन कुल मिला के यदि देखें, गीता जी में कर्म भी है, गीता जी में ज्ञान की दिव्यता भी है, लेकिन कहीं ना कहीं भक्ति की प्रमुखता तो दिखाई देती ही है। शरणागति की स्थिति तो गीता जी में विशेष रूप से कहीं ना कहीं वर्णित है, और भगवान ने बार बार इस बात को लिया भी है कि पार्थ तू मेरा बन जा, तू मेरे में मन लगा, तू मेरी शरणागति स्वीकार कर ले, तू मेरे निकट आ जा, युक्त आसीत मत पर, ऐसे बहुत से भाव। और 11वां अध्याय तो संपूर्ण ही इसी भाव के साथ हुआ, मत कर्म कृत मत परमो मद भक्तः संग वर्जितः निर्वैरः सर्वभूतेषु या समामेति पांडव। 11वां अध्याय तो संपूर्ण ही इसी बात से हुआ कि तू मेरे परायण हो जा पार्थ, हर कर्म मेरे लिए कर। ये भक्ति की अपने आप में समग्र व्याख्या है गीता जी की। भगवद गीता के 11वें अध्याय का अंतिम श्लोक आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि भक्ति की समग्र व्याख्या क्या होती है और उसका प्रभाव क्या होता है। पहले तीन शब्दों में समग्र व्याख्या की बात, मत कर्म कृन, हर कर्म भगवान ने कहा तू मेरे भाव से कर, मत परमो, मेरे परायण होकर रहे संसार में। मद भक्तः, मेरा भक्त बनकर के रहे। और फिर आगे दो बातें कही, उसका प्रभाव संग वर्जितः, संसार में आसक्ति पूर्वक नहीं रहे, भक्ति पूर्वक रहे। ये कला है गीता की। बात इतनी ही है कि संसार में रहने की स्थिति आसक्ति पूर्वक रहो या भक्ति पूर्वक रहो। संसार में रह करके संसार के बनकर रहोगे तो इसका मतलब आसक्ति पूर्वक रह रहे हैं। संसार में रह करके प्रभु के बन करके रहोगे तो भक्ति पूर्वक संसार में रह रहे हैं। संसार में रह करके संसार के परायण अर्थात संसार के ही आश्रित होकर रहोगे, संसार का ही सहारा लेकर, इसका अभिप्राय आसक्ति पूर्वक रह रहे हैं संसार में। और संसार में रह करके सहारा आश्रय प्रभु का लेकर के यदि रहेंगे, रह रहे हैं, व्यवहार हो रहा है, लेकिन अंदर की पुकार क्या है? मुझे एक तेरा सहारा है, मुझे एक
तेरा सहारा है।
ये अंदर की भावनाओं की पुकार है। व्यवहार नहीं छूटेगा, कर्म नहीं छूटेंगे, कर्म चलते रहेंगे, लेकिन मन में क्या होगा? मन ये पुकार करेगा कि संसार में कर्म हो रहे हैं, व्यवहार हो रहे हैं, लेकिन मेरे ठाकुर, मेरे नाथ, मेरे गोविंद, मेरे प्रभु, ये मेरा विश्वास है अंदर का। मुझे एक तेरा सहारा है, मुझे एक
तेरा सहारा है,
मुझे एक तेरा सहारा है,
एक तेरा सहारा है।
हरि तो मुझे प्राणों से प्यारा है, हरि तो मुझे
प्राणों से प्यारा है,
हरि तो मुझे प्राणों से प्यारा है,
हरि तो मुझे प्राणों से प्यारा है।
डोलती जीवन नैया का, डोलती
जीवन नैया का,
डोलती जीवन नैया का, डोलती
जीवन नैया का,
प्रभु एक तू ही किनारा है, प्रभु एक
तू ही किनारा है,
प्रभु एक तू ही किनारा है, प्रभु
एक तू ही किनारा है।
मुझे एक तेरा सहारा है, मुझे
एक तेरा सहारा है,
मुझे एक तेरा सहारा है,
मुझे एक तेरा सहारा है।
गुजारा हर हाल में कर लूंगा मैं, गुजारा
हर हाल में कर लूंगा मैं,
गुजारा हर हाल में कर लूंगा मैं,
गुजारा हर हाल में कर लूंगा मैं।
नहीं बिन तेरे गुजारा है,
नहीं बिन तेरे गुजारा है,
नहीं बिन तेरे गुजारा है,
नहीं बिन तेरे गुजारा है।
मुझे एक तेरा सहारा है,
मुझे एक तेरा सहारा है।
मैं तेरा हूँ बस एक तेरा, मैं तेरा
हूँ बस एक तेरा,
तू मेरा है बस एक मेरा, तू
मेरा है बस एक मेरा।
तभी तो मैंने तन मन वारा है,
तो मैंने तन मन वारा है,
तभी तो मैंने सब कुछ वारा है,
तभी तो मैंने सब कुछ वारा है।
मुझे एक तेरा सहारा है,
मुझे एक तेरा सहारा है।
निराशा ने जब जब घेरा मुझे,
निराशा ने जब जब घेरा मुझे,
निराशा ने जब जब घेरा मुझे,
निराशा ने जब जब घेरा मुझे।
प्रभु जी मैंने तुमको पुकारा है,
प्रभु जी मैंने तुमको पुकारा है,
प्रभु जी मैंने तुमको पुकारा है,
प्रभु जी मैंने तुमको पुकारा है।
मुझे एक तेरा सहारा है,
मुझे एक तेरा सहारा है।
जहाँ रखो जैसे रखो, जहाँ
रखो जैसे रखो,
जहाँ रखो जैसे रखो, जहाँ
रखो जैसे रखो।
ये किंकर सदा तुम्हारा है,
कर सदा तुम्हारा है,
ये किंकर सदा तुम्हारा है,
ये किंकर सदा तुम्हारा है।
मुझे एक तेरा सहारा है,
मुझे एक तेरा सहारा है।
हरि तो मुझे प्राणों से प्यारा है,
हरि तू मुझे प्राणों से प्यारा है।
गीता का भक्ति योग संसार, परिवार और संसार परिवार के व्यवहार व्यापार नहीं छुड़वाने वाला जब तक प्रारब्ध है आपकी। गीता का भक्ति योग इन सब में रह करके कैसे प्रभु के परायण होकर रहा जा सकता है, कैसे प्रभु का बन करके रहा जा सकता है, उसके आश्रित होकर के सारे व्यवहार कैसे किए जा सकते हैं, गीता का भक्ति योग आपको ये बताएगा, ये प्रेरणा देगा और ये बहुत आवश्यक है। संसार में रहना बुरा नहीं है, जन्म लेकर आए हैं तो संसार में ही तो रहेंगे ना, और महापुरुष भी तो संसार में ही रहे। कितने महापुरुष सब संसार में रहे। श्रीमन चैतन्य महाप्रभु भक्ति प्रेम के साक्षात प्रगट अवतार इसी धरा पर ही तो थे ना। सूरदास, तुलसीदास, मीरा, जनाबाई, कितने नाम, नामदेव, एकनाथ, ये तो सब इसी युग की बातें हैं ना, और बहुत पुरानी भी नहीं। इसी धरा पर रहे, व्यवहार भी किए, और सच ये भी है कि हमारे से कहीं कहीं अधिक व्यवहार किए इन महापुरुषों ने। हम लोग तो केवल छोटा परिवार, व्यवहार, व्यापार और उसी की चिंताओं से उबर नहीं पाते, उसी का लेन देन ही हमें उलझाए रखता है वहीं तक। दो चार पांच लोगों का परिवार, कुछ व्यापार, कुछ व्यवहार, कुछ रिश्तेदार, और इंसान पूरा जीवन वहीं तक उलझा उलझा संसार से चला जाता है। और इन महापुरुषों के जीवन आप पढ़ें, कितने बड़े परिवार थे इनके, कितना बड़ा व्यवहार था इनका। शहंशाह राम, स्वामी राम तीर्थ से तो जब पूछा गया कि आपका घर, तो कहने लगे the whole world is my home, पूरा विश्व मेरा घर है, मेरा परिवार है, पूरा विश्व। And to do good is my religion. कुछ अच्छा हो जाए जीवन में, बस यही मेरा धर्म है। लेकिन अंतर क्या है? अंतर केवल इतना कि bhagavad gita के 11वें अध्याय का अंतिम श्लोक श्वासों में रमा लिया इन महापुरुषों ने, जीवनचर्या का आधार बना लिया। कोई भी कर्म मेरा मेरे स्वार्थ के लिए नहीं है, हर कर्म मेरा प्रभु तेरी प्रसन्नता के लिए है, तेरी कृपा के लिए है। मत कर्म कृन मत परमो, रह रहा हूं संसार में, देख भी रहा हूं। जैसे हमारे गुरुदेव एक दृष्टांत देते थे, एक पक्षी वृक्ष की डाल पर बैठा है, कोमल सी टहनी। एक संत ने चलते चलते देखा और पक्षी से कहा, अरे पक्षी, ये जिस टहनी पर तू बैठा है ना, ये बड़ी बहुत कोमल है, नाजुक है। तू ऐसा कर, यहां से उड़ कर के किसी और मजबूत टहनी का सहारा ले ले, कहीं ये टहनी टूट गई, गिर गई तो तुझे भी गिरना पड़ेगा। पक्षी कहने लगा, हाँ आप ये नहीं सोचना कि पक्षी बोला होगा क्या। हाँ, कई लोग जो तर्कवादी कुतर्कवादी होते हैं ना, वो बिना मतलब की बात। अब कबीर से कोई ये कहोगे क्या, जब कबीर ये कहते हैं कि माटी कहे कुम्हार से तू क्या रौंदे मोहे, एक दिन ऐसा आएगा मैं रौंदूंगी तोहे, तो क्या कबीर से प्रश्न करोगे कि माटी बोली होगी क्या? और कबीर के तो ऐसे कितने भाव और ऐसे महापुरुषों के बहुत से भाव हैं। और कबीर एक कहीं बगीची में चले गए और वहां देखा कि माली जो फूल खिले हुए हैं उन्हें तोड़ रहा है।
और कुछ कलियां जो भी बंद थी, कबीर देखते रहे, देखते रहे, और देखते देखते कबीर को लगा कि ये कलियां कुछ कहना चाह रही हैं। और कबीर की भावनाएं उमड़ पड़ी। माली आवत देखकर कलियां करें पुकार। क्या कबीर से प्रश्न करोगे कि कलियों ने बोल के पुकार? ये महापुरुषों के लिए प्रकृति का कण कण बोलता है। जिसको कुछ सीखना है ना, उसके लिए तो प्रकृति का कण कण बोल रहा होता है, शिक्षा दे रहा होता है। और जिसने नहीं कुछ सीखना उसके लिए तो गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं रामचरितमानस में, मूरख हृदय न चेत जो गुरु हो ही बिरंची सम। जिसने नहीं समझना उसके साथ कितनी सिर खपाई करते रहो, बोल बोल के भी, मैं न मानूं बस। लेकिन जिसने समझना है, सीखना है, वो कहीं से भी सीख लेगा। माली आवत देखकर कलियां करें पुकार, फूले फूले चुन लिए कल हमारी बार। तो ऐसा नहीं कि कलियां बोल, महापुरुषों के समझाने के ढंग हैं। तो संत ने देखा कि पक्षी, और कहा अरे पक्षी, संत की भावना तो कोमल टहनी पर है, टूट सकती है, गिर जाएगा। पक्षी कहने लगा, महाराज मैं तो टहनी पर बैठा ही नहीं। और संत हैरान कि दिख रहा है टहनी पर बैठा और बोल रहा है कि मैं तो टहनी पर हूं ही नहीं। संत ने कहा, क्या मेरी आंखें कुछ भ्रमित कर रही हैं मुझे, या तू झूठ बोल रहा है? उस पक्षी ने कहा, महाराज न मैं झूठ बोल रहा हूं, न आपकी आंखें आपको भ्रमित कर रही हैं। दिखने में जरूर मैं इस डाली पर बैठा हूं, लेकिन इस डाली का, इस टहनी का मैंने सहारा नहीं ले रखा। मैं तो अपने पंखों के सहारे बैठा हूं। जब भी लगेगा ये कोमल टहनी लड़खड़ा रही है या गिरने टूटने वाली है, मैं इसके सहारे इस पर हूं, पर इसके सहारे नहीं हूं। मैं उसी समय उड़कर कहीं और बैठ जाऊंगा, पंखों के सहारे हूं मैं।
उस परिंदे की, परिंदा कहते हैं उर्दू में, उस परिंदे की तरह दुनिया में रहना चाहिए। चहचहाता है खुशी से जो कि नाजुक शाख पर झूमती है शाख, लेकिन खौफ कुछ उसको नहीं, गिर नहीं सकता कि है मौजूद उड़ जाने को पर पंख, टहनी पर, लेकिन टहनी के सहारे नहीं। गीता का भक्ति योग यही सिखाएगा। और अंतिम श्लोक जो 11वें अध्याय का, जहां से 12वें अध्याय का अंकुरण हुआ, अंतिम श्लोक यही प्रेरणा दे रहा है, मत कर्म कृन मत परमो, मेरे आश्रित होकर रहो, संसार में रहो, लेकिन मन ही मन ये सोच लो, विचार लो, पक्का कर लो कि ये संसार की टहनियां बड़ी नाजुक हैं, बड़ी नाजुक हैं, बड़ी कोमल हैं। कब कहां पता ही नहीं चलता संसार में, कब कौन रूठ जाए, कब कौन छूट जाए, कब कौन सा संबंध टूट जाए, संसार में कहां पता चलता है। कोमल टहनियां हैं। लेकिन गीता का भक्ति योग एक मजबूत संबंध मन का बना देता है प्रभु के साथ कि संसार में रहो, लेकिन ये मन की डोर जो है ये प्रभु के साथ जोड़ करके रहो। सुंदरकांड में कुछ बड़े अच्छे भाव रामचरितमानस के, उनमें से सुंदरकांड का एक भाव हमें बहुत प्रिय लगता है, जहां जननी, जनक, बंधु, सुतदारा, तन, धन, भवन, सुहृद परिवारा, सब कई ममता ताग बटोरी, मम पद मन ही बांध बरु डोरी। अब देखें कितना अद्भुत भाव है। जहां जहां मनुष्य की आसक्ति होती है वो सब के सब यहां गिनवा दिए गए। जननी, जनक, बंधु, सुत, दारा, माता, पिता, भाई, पुत्र, पत्नी, तन अपना शरीर, धन, ये सारा संपत्ति, तन धन भवन, मकान प्रतिष्ठान, सुहृद परिवारा, सब कुछ ले लिया कि जहां जहां आसक्ति की डोरियां बंधी होती हैं, जननी जनक बंधु सुतदारा, तन धन भवन सुहृद परिवारा, सबके ही ममता ताग बटोरी। ये नहीं कहा कि इन सबको छोड़, कहा आसक्ति की डोरी इधर नहीं, आसक्ति की डोरी मम पद मन ही बांध बरु डोरी। वो आसक्ति की डोरी भगवान ने कहा तू मेरे चरण कमलों में बांध दे। बस वही आसक्ति जो होगी वही आसक्ति भक्ति बन जाएगी। हम एक एक श्लोक को जब लेंगे तो उसमें हम लेंगे ये आसक्ति भक्ति कैसे और घर में रहकर कैसे भक्ति की परिपक्वता आ पाए और भक्ति का सही तत्व हम कैसे समझ पाए, ये सब कुछ ये अध्याय स्पष्ट करेगा। क्योंकि कई बार ये भी हो जाता है, जीवन निकल जाता है, हम तो सोचते हैं कि हमने बहुत भक्ति कर रहे हैं, बहुत पूजा पाठ कर रहे हैं, लेकिन भक्ति का स्वरूप क्या है वो समझ में नहीं आ पाता। और इसीलिए जीवन निकल जाने पर भी अंत में कहीं ना कहीं लगता है भक्ति तो बहुत की, लेकिन मन तो अब भी कहीं पूरी तरह संतुष्टि में नहीं है। ये अध्याय समझाएगा कि भक्ति का तत्व क्या है, जहां मानसिक संतुष्टि, मानसिक शांति, मानसिक आनंद, मानसिक परिपक्वता बन जाए। ये अध्याय उस स्थिति की ओर ले जाएगा। ये अध्याय स्पष्ट करेगा कि संसार तो जो है जैसा है, प्रारंभ में भी वैसा ही। संसार की कुछ रीत नीत प्रीत मीत ये सब तो कहीं ना कहीं उस सर्कल के अंदर ही है। संसार तो प्रारंभ में जैसा था अब भी वैसा ही है और इसे वैसा ही रहना है। कोई ये कहे कि संसार में ये दिन और रात का क्रम बदल जाए, कैसे बदलेगा भाई? ये जवानी बुढ़ापा ये क्रम ना आए, जवानी कैसे होगा भाई? सर्दी गर्मी दिन रात ये क्रम तो संसार का वैसा चलना है, लेकिन इस क्रम में भी मैं कैसे स्थिर रह पाऊं, दृढ़ रह पाऊं, शांत रह पाऊं, वो गीता का भक्ति।
और भक्ति योग में प्रारंभ में जो कल संकेत किया था, आज स्वाभाविक लगा या लगा ही नहीं, प्रभु की मौज कि 11वें अध्याय में जहां से आगे 12वां अध्याय प्रारंभ हुआ, थोड़ी उसकी चर्चा लेकर हम प्रवेश करें। मत कर्म कर, मेरे लिए हर कर्म कर, क्योंकि गीता का भक्ति योग केवल किसी एक समय की पूजा तक सीमित नहीं रखता। गीता का भक्ति योग ये नहीं कि बस सप्ताह में एक बार प्रेयर कर लो और भक्ति पूरी, और समय जो या समय विशेष पर कोई विशेष इबादत, विशेष पूजा, विशेष वो कर लो, बस भक्ति पूरी, बाकी समय कुछ भी करो। गीता का भक्ति योग वो नहीं। और इसलिए अर्जुन के प्रश्न में भी आप देखेंगे गहराई, मत कर्म कृन मत परमो, हर कर्म मेरे लिए करो पार्थ, हर कर्म को पूजा बना लो, कर्म ही भक्ति बन जाए। मत परमो मत भक्ता, संसार में रहो। मत भक्ता का अर्थ संसार में रहो, संसार के, जो पहली बात कही, संसार के बनकर नहीं, मत भक्ता मेरे बन करके रहो। ये तत्व है भक्ति का, जो 11वें अध्याय के अंतिम श्लोक में स्पष्ट हुआ। और वहीं से अर्जुन ने बात पकड़ ली और अर्जुन विनम्र भाव से श्री भगवान के समक्ष प्रश्न लेकर के सामने खड़ा हो गया। कहने लगा अर्जुन, प्रभु मेरे मन में एक जिज्ञासा है, और वो जिज्ञासा 12वें अध्याय का प्रथम श्लोक है। एवं सतत युक्ता ये भक्तस्त्वां पर्युपासते ये चाप्यक्षरमव्यक्तम तेषां के योग वित्तमः। एवं सतत युक्ता ना, जो बात अभी कही ना कि गीता का भक्ति योग केवल समय विशेष तक सिमटी हुई स्थिति नहीं, स्थान विशेष तक नहीं कि मंदिर में बैठे तो भक्त जी और बाहर निकले तो जो है सो है। गीता का भक्ति योग वो नहीं सिखाता कि कहीं तीर्थ में गए तो भक्त जी और व्यवहार में आए तो फिर जो चाहे मत कर्म, हर कर्म के साथ प्रभु का भाव, हर व्यवहार में प्रभु का आधार। और इसीलिए अर्जुन प्रश्न में भी यही बात कहता है, एवं सतत युक्ता ये, हे केशव, जो लगातार आपके भाव में जुड़े हुए, सतत युक्त, आपसे लगातार युक्त हुए आपकी उपासना करते हैं, एक प्रकार के भक्त। और दूसरे प्रकार के ये च अपि, वो भी, और वो च और अपि, और वो भी जो ये चाप्यक्षरम अव्यक्तम, जो अक्षर अविनाशी और अव्यक्त परमात्मा की उपासना करते हैं, अर्थात निराकार। देखो, दो स्वरूप परमात्मा के। ये प्रश्न केवल अर्जुन का नहीं, ये किसी के मन में भी हो सकता है कि उपासना कौन सी श्रेष्ठ है। हर साधक सोचता है कि निराकार की उपासना करें या साकार की। जो परमात्मा जिसके लिए कहा जाता है सर्वत्र व्यापक, कण कण में व्याप्त, हरि व्यापक सर्वत्र समाना, उसकी पूजा करें या जो कहीं कई बार ऐसे गीत चलते हैं ना, कभी राम बन के कभी श्याम बन के चले आना प्रभु जी चले आना। या हम ऐसे स्वरूप में उपासना करें कि कृष्ण रूप की उपासना करें स्वरूप को देख करके, राम रूप की उपासना करें स्वरूप को देख करके। कौन सी उपासना इनमें से श्रेष्ठ है प्रभु? इस श्लोक के भी बड़े गहरे अर्थ हैं, केवल प्रश्न नहीं है अर्जुन का। कहीं कहीं इस श्लोक को लिया गया कि यहां अर्जुन ने ये नहीं पूछा, और आगे आप देखेंगे जब भगवान गोविंद उत्तर देते हैं तो आपको लगेगा कि कितनी कुशलता के साथ उत्तर दिया। ये नहीं कहा कि ये भक्ति बहुत उत्तम है और ये नहीं उत्तम। भगवान ने बिल्कुल संतुलन बना के रखा है, आगे हम देखेंगे। लेकिन यहां तो ये अर्जुन का जो प्रश्न है कि कौन से भक्त श्रेष्ठ हैं, सगुण साकार, निर्गुण निराकार। या एक अर्थ इसका यह भी लिया जाता है कि कौन सी भक्ति सुगम है, आसान है, सगुण साकार की या निर्गुण निराकार की। देखो, स्थिति बहुत स्पष्ट है। परमात्मा का स्वरूप निर्गुण निराकार तो है ही है, जो कण कण में व्याप्त हैं, सर्वत्र व्याप्त हैं।
जर्रे जर्रे में है झांकी भगवान की, जो अंदर भी हैं जो बाहर भी हैं। ऐसा कोई कण नहीं जहां वो नहीं, और ऐसा कोई क्षण नहीं जब वो नहीं। परमात्मा का वो रूप तो है ही है, लेकिन दूसरा रूप ये भी है कि जब जब जहां जहां जैसी जैसी आवश्यकता पड़ी प्रभु ने साकार रूप भी धारण किया, साकार रूप में भी प्रकट हुए और उनकी उपासना। तो हम इस पर एक एक बात पे पहले अर्जुन के प्रश्न पर थोड़ा सा और विचार करेंगे कि अर्जुन ने ये सतत युक्ता नाम शब्द लगाया और bhagavad gita में अनेक बार ये शब्द प्रयोग हुआ। तेषां सतत युक्ता नाम भजतां प्रीतिपूर्वकम अनन्य चेता सततम यो माम स्मरति नित्यशा। ये सततम शब्द, क्योंकि गीता के कृष्ण टुकड़ों में नहीं चाहते भक्ति, वो चाहते हैं लगातार मन को जोड़ के रखो। असंभव नहीं, संभव है। कैसे संभव है वो ये अध्याय ही बताता रहेगा कि प्रभु से कैसे लगातार जुड़ा जा सकता है। अर्जुन के प्रश्न का उत्तर भी हम आगे लेंगे और साथ ही साथ ढेरों प्रश्न जो आप सबके मन में भी कहीं ना कहीं उठते रहते हैं कि भक्ति को लेकर क्यों नहीं पूरी होती, क्यों नहीं मन लगता, कैसे संसार में रहकर, और जो ये प्रश्न होते हैं कि हम तो गृहस्थी हैं महाराज, कहाँ से भक्ति, हम कैसे भक्ति कर सकते हैं ऐसी, तो ऐसे सब प्रश्नों के उत्तर हम इसी अध्याय के श्लोकों में से, शब्दों में से ढूंढ ढूंढ कर लेते रहेंगे। प्रयास करेंगे कि सभी जो भी यहाँ या जहाँ जहाँ भी लाभ ले रहे हैं संस्कार चैनल के माध्यम से, जहाँ जहाँ भी, उन सबको लगने लगे कि ये अध्याय तो बिल्कुल हमारे लिए है और इस अध्याय का हर शब्द हमारे लिए मीठी प्रेरणा है, अनूठी प्रेरणा है। सभी सुखी हो, सभी निरोगी,
सभी सुखी हो सभी निरोगी,
सब पर बरसे कृष्ण कृपा।
सब पर बरसे कृष्ण कृपा।
मंगलमय हो सबका जीवन,
मंगलमय हो सबका जीवन,
घर घर बरसे कृष्ण कृपा।
घर घर बरसे कृष्ण कृपा।
सब पर बरसे कृष्ण कृपा।
सब पर बरसे कृष्ण कृपा।